नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है विनीत सागर आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक ऐसा टोपिक जो केरला में दो क्रिस्टिन ग्रूप्स के बीच में जो डिस्प्यूट चल रहा है एक चर्च को लेके, एक चर्च नहीं, उनके अंडर जितने भी चर्च आ रहा है मलंकरा चर्च ग्रूप में जितने भी चर्च आ रहा है वो चर्चस का administration, ownership, एह सब को लेके दो क्रिस्टिन ग्रूप्स के बीच में जो fight चल रहा है, सालों से इसके बारे में हम बात करेंगे, इसके जो basics हैं आपको बताऊँगा काफी complex subject है, इसलिए मैं आपको basics बताऊँगा क्या है मलंकरा चर्च जिस्पूप और क्यू नूस में है तो, देखो, केरला is one of the lands where Christianity came in the early ages even before it reached Europe from its birthplace, Southwest Asia देखो, Christianity का जो origin है, वो हुआ का से था, Southwest Asia से था, Jerusalem, Palestine, West Asia में ऐसा आपनाम सुनाई होगा देखो, केरला में Christianity बहुत पहले आया, first century में आया करके belief है, वो भी कौन लाया जीसस क्राइस के यह जो आप फोटो में देख रहे हो, टोल्ड डिसिपल्स थे, अपोसिल भी बोलते हैं इनको, अपोसिल तो एक टोल्ड डिसिपल्स में थे, मैंसे, Saint Thomas, Saint Thomas, travel to India after crucifixion and resurrection of Jesus जीसस को जब crucify किया था, उसके बाद Jesus resurrect भी हुए थे, ऐसा Bible में कहानी है तो इसके बाद Saint Thomas, Christianity spread करने के लिए, जीसस के followers बढ़ाने के लिए, इंडिया आए, इंडिया में केरला आए और केरला में Christianity spread किया करके belief है, वैसे केरला में population में करीब 20% Christians है ये Christians बड़े influential group से बहुत रिच्छ है, बहुत सारे कम से कम 500 churches है केरला में 500 से जादा है तो इन में धेकोई churches में आख Christianity में दो बड़े-बड़े groups है, बताता हो क्या-क्या है ये एक है केरला मलंकरा Orthodox Church and Jacobite Syrian Christian Church ये Christians में जो दो बड़े-बड़े group के नाम है, केरला मलंकरा Orthodox Church and Jacobite Syrian Christian Church अब देखो मैं मलंकरा मतलब क्या में बताता हूँ आपको मलंकरा इसे combination of two words, मला which means mountains and करा which means land surface बस मैं मलंकरा का मतलब बता रहा हूँ आपको मला मतलब मल्यालम में mountains होता है, करा मतलब मल्यालम में land होता है, तो land of mountains बैसिकली मलंकरा मतलब land of mountains तो बहुत पुराना नाम है देखो, the मलंकरा Church refers to the collection of Indian apostolic churches according to tradition that originate in the missions of the Thomas Apostle, Thomas the Apostle in the first century तो मैं आपको बता है था, जो Jesus के जो told disciples है, इनको apostle भी बोलते है तो इन में से, मलंकरा Church refers to the collection of Indian apostolic churches तो मलंकरा Church ऐसे belief है, कि मलंकरा Church, जितने भी Church मलंकरा Churches के अंडल में है वो St. Thomas ने, St. Thomas ने concept करवाया करके एक belief है अब आगे चलते हैं, Beginning of Dispute Beginning of Dispute कब से हुआ, कौन-कौन से, केला मलंकरा Orthodox Church और Jacobite Syrian Christian Church ए दोन के बीच में, Dispute कब से शुरू हुआ After the arrival of Portuguese missionaries in India, the early Catholics started influencing the indigenous Malankara nationalities of Kerala in many ways to bring the ancient church under their control, to unify it under the Pope and to civilize Indian Christians देखो, ये 15th century की बात कर रहा है, जब अंग्रेशों से पहले Portuguese चासन खरते थे इंडिया में या केला साइड में जब Portuguese missionaries आये, मतलब देखो, वास्कोड़गा मां आया था, केला में कब 1498 में, आये का, केला में, क्यालिकट में, कापड़ करके बीच में सबसे पहले वो आये थे तो जब वास्कोड़गा मां इधर आया, आने के बाद Portuguese वालों ने बहुत सारे missionaries वेजा, किसके लिए? क्रिस्टियानिटी स्पर्ट करने के लिए, और क्रिस्टियानिटी जो केला में चला था, और जो वस्टेन कंट्रीस में चला था, उसमें फरक था, ठीक है? आप देखो, आफ्टर दा अरेवल अफ पोर्चुगीज मिश्रीज इन इंडिया, तो एरली कातोलिक्स हूँ, उन मलंगरा नसरानिस को अपने अंडर लाना चाहते थे, to unify it under the Pope, देखो, जो वस्टेन क्रिस्टियन से वो पोर्ट केंटर काम करते है, तो मलंगरा नसरानिस ऐसे नहीं थे, तो पोर्चीस वाले क्या चाहते थे, ये जो केरला के नसरानिस, जो इंडिजिनियस क्रिस्टियन स इनको भी Pope के अंडर लाये और उनकी तरह, मतला, बैसिकली उनकी तरह, क्रिस्टियन को फोर्ट करने के लिए, ये लोग ट्राई किया, देखो, ये कहानी की तरह समर सकते है, जब पोर्चीस आये थे, इधर बिसनस करने लगे, ट्रेड करने लगे, और पैसिया खमाये, आब वो क्या चाते थे कि इधर क्रिस्टियन इसप्रट करना है, अब वो देखा, तो केरला में जो क्रिस्टियन से, जो क्रिस्टियनिटी फोर्ट कर रहा है, वो उनके लेवल पे नहीं है, थोड़ा अंसिवलेज़ ने, ये बोलना था, तो इन्होंने क्या कि ये लोग ही चाहा कि हम लोग जो Christianity follow कर रहे हैं जो Pope को हम अपना spiritual head मानते हैं वाईसे इनको भी अपने line पे लाओ ये Portuguese missionary नहीं से सोचा तो उन्होंने क्या किया इसके लिए They used money, material comforts and offered threats to the priest of Malakar Nasrani to fulfill their wish पहले वो material comforts दिया ठीक थोड़ा comforts दिया ताकि तुम लोग हमारे साथ आजाओ पैसे पे किया, offered threat भी किया threat भी किया किसके लिए ये पूरे Christians को अपने line पे लाने के लिए Initially the local priest did not understand the intention of European Catholics तो European Catholics मतलब में बोलड़ाओं जो Western Christians है वो लोग के intention पहले इनको समझ में नहीं आया किसको ये Malakar Nasrani इसमें जो priest इनके जो priest थे उनको अब आता है आके चलते है Synod of diameter ये क्या था ये बिल्कुल नहीं ना मिला आपको Synod of diameter क्या है मैं पहले आपको समझाता हूँ और Synod of diameter को इस कहानी से क्या link है बताता हूँ मैं आपको Synod of diameter उदेयम पेरूर उदेयम पेरूर केरला में एरनागरम district में कोच्चिन के पास में एक जगा है उदेयम पेरूर Synod of उदेयम पेरूर was held in 1599 under the presidency of Alexio de Mences Latin right archbishop of Goa which was attended by many Latin bishops and priests the Malakar Nasrani chieftains were invited to the Synod देको Synod मतलब एही समझो एक meeting एक council देको Portuguese missionaries को Malakar Christians को तो उनके line पे लाना था आप इन्होंने क्या किया पहले material comforts दिया मैंने जैसे बोला पैसे दिये ठ्रेट किया सब किया इसके बाद इन्होंने क्या एक meeting घंडर किया इस meeting में प्रेशेट कौन किया Alexio de Mences Latin right archbishop of Goa तो Portuguese के टेम पे गोवा उनके एक headquarter जैसा था तो उदर के जो main है जो spiritual उनका जो इंडिया में जो main था main आत्मी था वो था Alexio de Mences इनके presidentship में इन्होंने उद्धेम पेरूर मतलब केरला में समझो केरला में उद्धेम पेरूर नाम के जगा में एक synode of diem पर कंड़ कराया मतलब एक meeting समझो एक meeting वो एक photo में दिख रहा है यह उस Synode of Damper का photo है ठीक है अब which was attended by many Latin bishops and priests मतलब भूँच सारे Latin bishops मतलब उदर से west से Latin bishops आये प्रीस्ट आये बोँच सारे प्रीस्ट यह सब उसमें शामिल थे मालंकरा नसरानी को चीफटेंड मलंकरा नसरानी के जो चीफ थे जो mainman आत्मी थे leaders थे उनको भी बुलाया इसके बाद क्या हुआ यह resolution was passed at the end of seven days in which the chief teams were persuaded to sign that they are accepting pop past their pontiff ठीक है तो यह है यह meeting 7 दिन चला 7 दिन के पास resolution पास हो गया और जो chief teams थे मलंकरा नसरानी के इनको भी यही बॉला ति अब तुमारा जो head होगा वो pop होगा तुमारा pontiff जो head हो pop माना जाएगा मतलब यह एक तरफ की जबरजस्ती थी gradually the Portuguese destroyed the manuscripts of Malangar नसरानी ignore their ritual customs देखो meeting दो conduct कराया पर वो थोड़ा unilateral था अब देखो वो meeting के बाद इनको resolution sign करना ही पड़ा क्योंकि threats था वो लोग ज्यादा थे उनके powers ज्यादा थे अब मलंकरा नसरानी के चीफ थे चीफ थे चीफ ही मानलो चीफ थे उननों को sign करना ही पड़ा पर इसके बात क्या हुआँगा ग्राजुली Portuguese started destroying the manuscripts of Malangar नसरानी हमारे जो मलंकरा नसरानी के जो scripts थे जो religious texts थे वो सब उनने डिस्टोई किया ignore the ritual customs जो customs follow कर रहे उसको भी इग्नोर कर दिया which had close resemblance with Hindu traditions in their style, art, performance, style of worship and rituals यही तो प्रब्लम थी क्योंकि जब पोच्चीज़ वाले उथर से आया उनका जो Christianity है जो केरला में और केरला में जो Christianity फोड़ो हो रहा है उसमें काफी फरक था केरला में जो सालों से Christianity चला था उसमें Hindu rituals, Hindu जो फोड़ो करते हैं उससे काफी संबन था काफी relation था, तो यही तो main वजा था उनको यह पसंद नहीं आ रहा था अलतार मतलब चर्च में जहां पूजा पाथ होता है उस एले को अलतार बोलते है तो वो सब उनने मतलब जो भी इनको इनको डिस्टोई करना था वो सब कर लिया ग्राजुली दे मलंगरा नासरानी इस वरीड और लोस्ट वांड़े टोगीट रिडूप्ट फिस कल्चन फिसिकल एनक्सेशन एक तरह का फिसिकल एनक्सेशन हुआ जबरदस्ती थी अब पहले तो नासरानी साइन तो कर दिया साथ दिन के बाद मीटिंग पर साइन तो कर लिया पर अभी भस गया मतलब फ्राइंड करने के बाद जबरदस्ती हो गया पूरा इनकी जितने भी इनके जो बुक्स थे इनके जो रिचुल्स कस्ट्रम सब फोडो करने के लिए मना कर दिया गया और डिस्ट्रोई कर दिया गया इनके चर्च आप आ रहा है कूनान क्रूजस ओअउध मतलब क्या है मैं समझाता हूँ आपको यह गया धिया आप देखो वो इसकी कहानी, सेंट तोमस क्रिस्टियन प्रीस और चीफ्टियन इस असंबिल एड मटांजी रेले नियर करन्ट कोची मैं आपको पहले इपा थे, क्योंगी फर्स्ट सेंट ओमस ऐए थे, केरला में और क्रिस्टियन्टी इस प्रेट किया थे, तो केरला के जो क्रिष्टेंस से मलंगरा नासरानी इस भी बोलते है, अब सेंट तोमस क्रिस्टियन इनकी प्रीस्टें और चीफटेंसे यह मतांजी जो करन्ट कोची के पास में एक जगाए कोस्टर इरिया है उसके मटांजी रेंड में इखटा हो गया 54 years after 54 years 54 years के बाद वो लोग इखटा हो गया किसले they protested the Portuguese authority and wanted to maintain their tradition of their culture वो पोर्ची सब्रेटी बिल्कुल पसंद नहीं थे उनका customs और culture को लोग मना कर रहा था तो बिल्कुल पसंद नहीं थे तो they protested the Portuguese authority वो प्रोटेस करने के लिए खटा हो गया और वो प्रोटेस्ट का एक तरीका था कैसे they planted a stone cross and took out to protect the culture of original St. Thomas Christians देखो इस जैसे फोटो में दिख रहा है ऐसे एक stone cross बना दिया और उसमें क्या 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 बहुत सारे बंद्य आये थे तो क्या इसमें टच करके शबत लेना था कि आब हम पोर्ची सब्रेटी को नहीं मानेंगे हमें अपना पुरानी rituals पुरानी customs पुरानी culture जो हम फोडो कर रहे हैं सालों से वह चाहिए अब सब को सब तो touch नहीं कर सकते हैं इसलिए रिसी में touch कर दो और सबद लेलो अब से हम पोर्ची सब्रेटी को नहीं मानेंगे तो यह था इनकी कहां आगे चलते हैं दो दिस वास दन फ्रम टाइम टू टाइम ते इंवेटेब बिशप्स रम आंटियोग फोर देर ओडिनेशन कुछ समझ भी नहीं आया होगा मैं समझाता हूं देखो कूनन क्रूस ओद के बाद पोर्ची सदीरे दिरी इंडिया से चलेगे पोर्ची सोधूरटी भी लोग माननी रहे थे फिर भी केला क्रिस्टेंस में वस्टेंड कल्चर एकदम क्लियर दिखरा था देखो केला क्रिस् केला क्रिस्टिंस ने उनका स्पेरिचल हैड माना किसको पाट्रियाग ऑफ अन्ठीयोक अजगा है आजकल उस टे पर ग्रीस में थे अभी टर्की वे है तो पैट्रियाक ऑफ अंटीयोकी केला क्रिस्टिंस के हेड रहेंगे तो 19th century का end तक पूरे केला क्रिस्टिंस उनका ज जो पैट्रियक और आंटियो के जो पैट्रियक रहेगा वो केला क्रिसिंस का स्पिरिच्छल हड रहेगा ये 19th century का end तग ये ही फोड़ो हो रहा था केला में इन 1895 मोरान मोर इखनेशिस अब्देद मिसीओ टू बिकेम दपैट्रियक ऑफ एंटियोग अब देखो 1895 में नया पैट्रियक आगया ये जो नया पैट्रियक आगया ये समझ लो ये जब नया पैट्रियक चेंज हो के नया पैट्रियक आगया 1895 में उन्होंने क्या डिसिशन लिया देखो ये केरला कहा है और ये बेस्टेन यूरोप में ये जगा कहा है इतनी दूर आने जाने की जरूद कुछ नहीं है बिशप सीजर से जाएगा और उधर पूजा पढ कराएगा वापस आएगा ये सब की कोई जरूद की है उन्होंने एक नया प्लाइन बोला कि एक काम करदो आप मैंसे एक स्पिटिशल हट को सुट एलेट करदो मैं आपके चर्च को पोरी इंडिपेंट्स देता हूं के अला में आप लोग ही हैड रहेगा ये बोला जो अब आ रहा है मलंगरा ओर्टोडिक्स चर्च के बाद देखो मलंगरा ओर्टोडिक्स चर्च में जो हैड थे बैसेलिस तोमस वन उनके जो प्रीस थे ये बैसेलिस तोमस वन को जो पैट्रिक ओफ एंडियोग ने फर्स्ट कतोलिकोस बना दिया और मलंगरा ओर्टोडिक्स चर्च को पूरा इंडिपेनेट्स दे दिया समझा मतलब 1912 में जो मलंगरा ओर्टोडिक्स चर्च उसको पूरा इंडिपेनेट्स दिया गया और एक बैसेलिस तोमस वन को उधर के फर्स्ट कतोलिकोस मतलब हैड bishop बना दिया अब आप देखोगे poor administration जो भी है आप ही देख लो ऐसे बोल दिया ठीक है एक हुआ कब अब प्रब्लम शुरू हुई नाव वीटिन जीस चर्च एक ग्रूप अपी विद्धा ओडनेश ऑफ कतोलिकोस यह है एक्चल डिस्पूट का शुरूआत अब जब पैट्रियक ओफ एंडियोक ने बेसेलियोस तोमस वन को फर्स्ट कतोलिकोस फर्स्ट हेड बिशप बना दि होगा उनी को माने हमें कोई केरला वाला हेड नहीं चाहिए ठीक है पर उस टेम में वो तो माना नहीं पर क्या हुआ देख कि वेट टिल अंदर पैट्रियक टुको तो रूटिन आंडियोक में यह पैट्रियक चेंज होने के तक वेट किया इसके बाद यह जो जिस ग्रूप खुश नहीं थे जो केरला हेड से खुश नहीं थे उन्होंने स्पिट हो गया चर्च से और पैट्रियक ऑफ आंडियोक के नीचे रहेंगे करके फेसला कर दिया मतलब आभी केरला में दो खुश हो गया यह गुरूप पैट्रियक ऑफ आंडियोक के नीचे रहेंगे और एक गुरूप रहेंगे जो बसेलियूस तो मैंने आपको पहले में मैं पहले का दिखाता हूं, स्लाइड, प्रॉब्लम कहां था, केला मलंकरा ओर्थोड़स चर्च और जेकबेट सेरीन क्रिस्चिन चर्च के बीच में, आप जो जेकबेट सेरीन क्रिस्चिन चर्च है, ये जो ग्रूप है, ये ग्रूप किसको मानेगा, पैट्रियाकोफ अंट sequences देखो 1934 तक की कहानी आपको बता गिया मैंने अब 1934 के बाद क्या हुआ और अभी क्या चल रहा है यह बताता हूं इसमें पूरा legal legalities आ रहा है ठीक है क्योंगी 1934 में ये case जब जाकपिट section और orthodox section अलग हो गया ये case court में जाने लग गया देखो the British India Supreme Court accepted the orthodox church as the official church and its 1934 constitution as the official governing rule of the church तो 1934 में मैंने आपको बोला दा orthodox वालों ने एक constitution ready कर लिया जाकपिट वालों को ये constitution पसंद नहीं थे पर तो जाकपिट वालों ने क्या किया उन्होंने case file कर या अब British India Supreme Court तबका British India Supreme Court ने ये verdict दे दिया कि ये जो और्तोरोक्स चर्चे जो 1934 का constitution बनाया ये वालिड है और पूरा churches का control और administration और तोरोक्स वालों को ही देगा right the Jacobite group file petition code obviously about a Jacobite group को ये verdict पसंद नहीं था क्योंगी case तो हार गे ये अगें petition डाना शुरू किया when cases in subordinate courts become numerous Supreme Court to cover all the cases the cases both other okay Supreme Court name Pura cases Korea the case continued till 1958 and the Supreme got ordered in favor of orthodox faction फिर से Supreme Court ने orthodox faction के favor में verdict दे दिया क्या दिया कि मलंगरा churches के नीचे जितने चर्चा आ रहा है सारे चर्च के जो ownership है जो administration है वो orthodox faction देखेगा देखो इसकी और एक वज़ा में बताता हूं जो मुझे लग रहा है देखो जो जो जाकबिट faction है वो किसको मानते है अपना है पैट्रिया को आंटियो को मानते है जो एक foreigner है और जो orthodox वाले किसको मानते है जो केरला के जो हैड है कतोलिकों से उनको मानते है अब कोई भी जाकबिट faction to pay penalty of 1,50,000 रूपीस to the Catholicos as compensation for long years of litigation देखो वेडिक में यह भी बोला कि जाकबिट फाक्शन को तुमने इतने सारे case face डाल दिया अब 1,50,000 तुम compensation देदो कतोलिकों को कतोलिकों को ने जो केरला कहेड है केरला क्रिस्टिन कहेड है अनेबल to pay the compensation जाकबिट प्रिड नेगोशियेशन और जोइन और तुम अब जाकबिट रूप जो है वो लाइन पे आगया उन्होंने बोला हम अभी तुमारे साथ जुड़ जाएंगे और कतोलिकों को अपना हैड मानेगे प्रेट ओन तक कंडिशन एक शर्थ रखा एक कंडिशन रखा क्या कि और तो रोस पुड़ एक सब्सक्राइब पैट्रियाक अफ एंटियोकास फर्स्टमें इक्वल्स वेन थे अड्रस एप प्रब्लिक असेंबली और लीड दे मास्टर देखो अब जाकबिट फ्राक्शन ने क्या डिसेट कर लिया कि अब हम जो कातोलिकों से केरला का क्रिस्टिन है उनके अंडर में आ जाएंगे पर एक कंडिशन एक्षार्थ है क्या है कि हम जो अफी तक मान रहे थे पैट्रियाक और अंडियोको उनको फर्स्टमंग इकोल्स आपको कंसलर करना पड़ेगा मतल उनको नीचे नीदिखाना है हम आपके अंडरा आया इसका मतलो एनी उनका कोई वाल्यू नहीं है उनको भी आप फस्टमंग इकोल मान लो राइट अट अर्टरोग्स चर्च एक्स्ट इस ओल्स अनुन को नीचे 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 निदिखाने पर एक कंडिशन है ये जो पैर कि अधिया को फाइंड वे कभी कोई पीडिक्री नीदेंगे को अधिया को अधियू तर ने देंगे हम हम इंडिपैनें ले राइट इतना बोल के ये प्रोला उधर आगे चलता हैं लीग आगे चलता हैं लीगल पॉनकेट इस अगें दिखनेभी आप प्रूम गूटरी से after 12 years in 1972 a group of priests of the old Jacobit group without permission of the Catholicos went to Antioch and got some priests ordained as bishops देखो अब प्रोब्लम शुरू वार है फिर से प्रोडम शुरू वार है बारा साल के बाद जो पेनल्टी पेकरने का ताइम था हो तो निकल गया क्योंकि उन्हें नेगोशेशन कर लिया था 1972 में ये जाकोबेट वाले क्या किया उन्होंने कतोलिकोस कतोलिकोस वाभी उनका भी है उनको वितोर्ट प्रमिशन के बीना अंटियोक चला गया और उदर से कुछ प्रीस को लाया बिशब बनाने के लिए जो भूत पहले हो रहा था जो पैट्रियकोफ अंटियोक को जो जाकोबेट फ्रेक्शन मानते थे वो फिर से वो करने वितोर्ट प्रमिशन कातोलिकोस को कुछ पूछा हुछा नहीं ऐसे जाक कर उसको केस कंटिनूट तिल 1995 एंट सुपरींगोट आफ्टर डीटेल्ट हीरिंग हैल्ट आट 1934 कोंस्टूशन वस ओफिशन एंडेक्लेट जाकोबेट क्लेमास इल्लीगर फिर से वही हो गया जो मैंने बोला था देखो उननने 1972 में अंटियोक चला गया प्रीस को उदर से लाया फिर से वो पुराने स्टाट स्कोग को मेंडिल करने के लिए और 1934 का कोंस्टूशन कोंसर गरने के लिए फिर से प्रोडम सुरू आटा था पर सुप्रींगोट फिर से सुना ये hearing के बाद यही बोला 1934 वाला constitution जो है वो valid है और जाकवेट का जो claim है illegal है फिर से जाकवेट हार गया now they started filing petition the local courts claiming ownership of local parishes in which they support a solid majority again the case has went to apex court आप देखो यह सब के problem में बता रहा हूँ जो चर्चे के alarm है जितरे भी चर्चे उनके पास बहुत सारा प्रोपर्टी आप विशौस नहीं करोगे कितना है उनके पास बहुत प्रोपर्टी है ओ लोग medical college on कर रहा है engineering colleges on करते है उनके churches बहुत rich churches है इनके properties बहुत है इनके hospitals है तो इसलिए इनका administration मिलना भी एक बहुत बड़ी बात है तो जाकोबिट भाले हार गए case फिर से चला गया local courts में कि ownership तो दे रहा हम है क्योंगी कुछ area में जाकोबिट fraction का majority है केरला में कुछ churches में कुछ area में जाकोबिट fraction जाता है कुछ area में और तरोट्स जाता है तो जहान जाकोबिट जाता है उन्होंने यह अभी बोले लगया हमें ownership दो दे दो इतनी property राइट आगे चलता है फिर से यह case सुपरींगोट पहुंच गया अब दो लेक्टेस वेटिक में बोल ना हूं जूले 3rd 2017 में ठीक है 17 में सबसे लास्ट वेटिक्ट आया सुपरींगोट ओड़िट आगे लेक्टेस को फिर से वालिट कर दिया गया और बोला ओर्टोडोग्स के जो बिशप है वही फूजा पाथ है उनके जो अपिनिस्ट्रेशन है सब वही करेंगे मतलत अगेंच जाकबेट वालों के अगेंस्ट वेटिक्ट आगया सिन्स देन और्टोडोग्स अस्टाटेट एकिंग अटर्टोडोड वेटिक्ट का पेपर आगया जहां उनके मैजरिटी कम भी है चार्चस में वह भी अपने कंट्रोड में लाना शुरू कर दिया मतलब पूरा कंट्रोड अभी order तो execution order मिल गया अभी अब क्या करना है जहां इनके मैजरिटी कम भी है ना उदर भी औरोग बोला आप ये चर्च वर्च हमें देदो ऐसा बोना लगिया अब केरला है कोट में बीच में ऐसे भी वेडिक है दा जाकोबिट फैक्शन को भी देदो भाई क्या करना है तो सुप्रींग कोट में फिर से पेटिशन आने ले गया तो सुप्रींग कोट ने अब तुम ज्यादा उसमें इंटरफेर मत को उन्होंने स्टेट गर्वर्ण को क्लियरली बोला कि आप मेरे ओर्डर को एनफोर्स करना ही करना है इट फ़र्दर वेंट ओन तो वार्न देट चीफ से कर लेंगे अगर आप ठीक से एनफोर्स नहीं करोगे तो हमने जो बोला आपको बोल दिया 2017 जुलिय थर्ड को वेटिट फैनल दे दिया ओर्टरोग्स वालों को दे दू राइग बट तो जाकोबी ग्रूब देर बिशप्स में लूस अथर्टी और प्रीस में लूस देर जोब्स देखो जाकोबीट गूप क्या प्रोडम होगा उनके भी तो बिशप्स है उनके पूरे ओटरोग्स वाले पूरे चर्टर्श का कंटोल ले रहा है इनके पस वेल्थ बहुत ज्यादा है इनके पस प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा है इसलिए ओनर्शिप के पीछे पढ़े हैं कारंटली अबट वन शिक्स्टी पैरिशे सरे अंडर दे कंट्रोग जाकोबीट बट को टोडरी इस इन फेवर और और तो अभी भी 10.160 पैरिशे ज़र्चेस जड़े की अंडर में अभी परिसे बातर गेम हैं कि जहान ज़िए जवाल एक जर्टी ज़ूचर की जादा है हो जब जो पूजा पाट जो रिजिया जिंगे हैं वो सब जचे ज़ूचर का मेजूरिट जाद है इस ज़ूचरिच मौन आर्ट की ज तो सुप्री कोड ने क्लियर बोला 1934 कच्छु कोड्सिट्यूशन और जो बनाय था वही फाइनल रहेगा तो यह lecture अभी मैं खतम कर दिया अब देखो यह सब problem आपको आप लोगे कहानी की तरह सुनाओगा पर मैं जितना बोल रहा हूं उतना आसान नहीं है यह बात इसलिए निऊस में बहुत आ रहे थे कि जनता जाखोबिट फैक्शन का एनंफोरिटी जहां जादा है उदर वो एनफोर्स करने नहीं दे रहा है इसलिए आजकल निंऊस में है और ज्यादा डिस्पूट ज्यादा बढ़ गया तो तो यह से पता नहीं होगा और तो तो केला में तो ये क्रिस्टिन ग्रूस में बीच में जो fight है, अभी भी fire में है, तो ये रहा मेरा मलंकरा church dispute के बारे में, उमीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा, मैंने आपको ज़्यादा deep में नहीं बोला कुछ, बस उपर उपर से बता गया है, तो इसकी एक छोटा आपको लग गया होगा, मुझे उमीद है, आप लोगों को और कुछ doubts है, तो comment box में पूछ सकते हो, thank you for watching, bye bye